दोस्तो अगर आपका अधारकार्ड खो गया है, ना तो आपके पास उसका नमबर है, ना ही आपको आपके नाम की स्पैलिंग बता है, तो आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगा, जिसके मात्यम से आप आसानी से अपना अधारकार्ड नमबर फाइंड आ यह मेथड में आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिद कोई भी इसकिप ना करें, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस तरीके से आपको एक मुबाइल फोन ले लेना है, और आपको उसमें डाइल करना है, यह आधारकार्ड का जो है, हेल्पलाइन नमबर ह यह दो को भी इल करना है, चली हमरे आपे डाइल करने हैं, यह दिया एक दबाना है, तो चली हम यह दो डाइल करना है, तो जैसी यह पर एक दबावका जो है, पर आपका जो है इसके बाद में आपको आठ डाइल करना है फोन बैंकिंग ओफिसर से बात करने के लिए जो है जो इनके कस्टमर के एक्जिक्यूटिव होते हैं उनसे बात आपके हो पाएगी और फिर वो आपको आपको आपका एडरस पूछेंगे मोबाइल नमर रेइस्ट आपको आपके अधार कार्ड में जो भी आपके अधार कार्ड में एडरस है वो एडरस आपको इसमें बताना है अगर आपका मोबाइल नमर रेइस्टर है तो वो बता सकते हैं अगर आपका मोबाइल नमर भी रेइस्टर नहीं है तो आपके अधार कार्ड में जो एडरस है वो properly उनको बताना है जैसे ही आप ये आपका अधार काड का एडरस उनके साथ मैं चो जाएगा तो वो आपको आपका अधार नंबर प्रोवाइड करा देंगे उसके बाद में आप इसको बहुत ही आसानी से डाउनलोड करके निकाल सकते हैं अगर फिर भी आपको इसमें कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कॉंटक कर सकते हैं मैं आपकी आगे भी इसमें help जरूर करूँगा तो आसा करता हूँ छोटी सी जानकारी आपको काफी जादा पसंद आई होगी अगर ये जानकारी पसंद आई है तो एक लाइक करते हैं साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन हो प्रेस करते हैं ताकि ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे तो गाइस थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो